तो फ्रेंड, आज की वीडियो के अंदर आप देख सकते हो कि यहाँ पे मेरे पास दो तरह के यूएसबी कार्ड हैं और दोनों के दोनों कार्ड हमारे Bluetooth speaker बनाने के लिए यूज होते हैं। तो यहाँ पे देखिए, काफ़ी दिनों से ना मेरे पास काफ़ी सारे लोग कमेंट कर रहे थे कि सर हम कौन सा कार्ड खरीदें, या हम ये वाला कार्ड खरीदें या फिर ये वाला कार्ड खरीदें, किसमें हमको फ़ायदा है, कहाँ पे हमें ज़्यादा अच्छी साउंड क्वालिटी मिलती है, कौन सा लेना चाहिए कि कौन सा नहीं लेना चाहिए। तो आज की वीडियो के अंदर मैं आपको फुल डिटेल से स्टेप बाय स्टेप अपने एक्सपीरियंस के हिसाब से आपको सारी चीज़ें बताऊंगा। तो वीडियो को आप शुरू से एंड तक देखें और वीडियो को आगे स्टार्ट करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट भी करना चाहूँगा कि अगर आपको हमारी ये वीडियो पसंद आए तभी आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करें, अदरवाइज वीडियो को डिसलाइक करें। तो चलिए फ्रेंड, ज़्यादा समय न गवाते हुए वीडियो कंटिन्यू स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रेंड, आजकल मार्केट में बहुत तरह के कार्ड आए हुए हैं। आप अगर मार्केट में जाओगे तो आपको कई तरह के कार्ड मिल जाएंगे, लेकिन ज़्यादातर जो कार्ड हम यूज़ करते हैं, एक तो हमारे पास ये देखिए बिल्कुल नया कार्ड है। अब ये जो कार्ड है ये हमारा Bluetooth वाला कार्ड है, इसको आप देख सकते हो नज़दीक से, कुछ इस टाइप से ये कार्ड है। इसके अंदर क्या है कि यहाँ पे आप माइक भी लगा सकते हो, ठीक है। अगर आपके पास माइक वगैरह है तो माइक वगैरह लगा के भी इस कार्ड को यूज कर सकते हो। और यहाँ पे सारे वही फंक्शन है, जैसे कि हमारे पास ये यूएसबी का फंक्शन हो गया, और यहाँ पे ऑक्स केबल का हो गया, ये इसका चार्जिंग पॉइंट है, और ये इसका ऑन ऑफ बटन हो गया, और ये इसका मोड बटन हो गया, ठीक है। तो यहाँ पे इसके अंदर काफ़ी सारे फंक्शन हमें देखने को मिलते हैं। और अगर हम पीछे की तरफ देखते हैं तो यहाँ पे देखिए, इस कार्ड की सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ पे आपको अलग से कोई audio module लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ती इस कार्ड के साथ में, ठीक है। क्योंकि जो इस टाइप का ये कार्ड होता है ना, इसके साथ में क्या होता है कि इसके साथ में पहले चीज़ें देख लो क्या क्या मिलती हैं, उसके बाद मैं आपको बताता हूँ। तो इस कार्ड के साथ में देखिए हमें क्या क्या मिलता है। एक तो हमें इसके साथ में ये रिमोट मिलता है, देखिए ये एक रिमोट इसके साथ में मिलता है। और उसके बाद में यहाँ पे देखिए इस कार्ड के साथ में ये हमारा मेन कार्ड हो गया, और इसके साथ में इसकी कुछ वायर क्लिप मिलती हैं, ये देखिए इस टाइप की वायर वगैरह मिलती हैं। तो यहाँ पे इस कार्ड के अंदर क्या होता है कि इस कार्ड के अंदर भी फंक्शन तो लगभग वही है, दो तीन फंक्शन का फ़र्क है। जैसे कि इसके अंदर मेमोरी कार्ड का सिस्टम दे रखा है, ऑक्स केबल से आप इसे चला सकते हो, यूएसबी से चला सकते हो, और यहाँ पे वॉल्यूम कम ज़्यादा करने का और मोड वगैरह चेंज करने का ये सिस्टम है। साथ में इसमें एक छोटी सी डिस्प्ले भी दे रखी है, जिससे आपको थोड़ा सा आइडिया लग जाएगा कितने नंबर गाना कौन सा चल रहा है, ठीक है। तो ये चीज़ें हैं, लेकिन इसकी डिसएडवांटेज क्या है, सबसे बड़ी प्रॉब्लम क्या है कि इस कार्ड के साथ में आपको अगर स्पीकर चलाना है तो इसके साथ में स्पीकर डायरेक्ट नहीं चलेगा। इसके साथ में आपको ये वाला जो audio module आता है ये आपको यूज करना पड़ेगा, तभी जाके आप इसके साथ में स्पीकर को जोड़ के गाने वगैरह प्ले कर सकते हो, अदरवाइज यहाँ पे आपको साउंड नहीं मिलने वाली। और जबकि इस कार्ड के साथ में क्या है कि इसके साथ में आपको इस टाइप का कोई भी audio module जोड़ने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि सारा सिस्टम हमारा इसी के अंदर ही दे रखा है, इसलिए हमें एक्स्ट्रा कुछ भी जोड़ने की ज़रूरत नहीं है। आप बस इसके अंदर इसके स्पीकर और बैटरी के कनेक्शन करो और आराम से इस कार्ड को यूज कर सकते हो। तो यहाँ पे देखिए दोनों में अपना अपना एडवांटेज है। इसके अंदर ये है कि भाई ये थोड़ा सा सस्ता मिलता है, ये यहाँ की लोकल मार्केट में भाई ये वाला जो कार्ड है यहाँ की लोकल मार्केट में एक सौ बीस रुपये के अंदर मिल जाता है और ये जो audio module है ये तीस से पैंतीस रुपये के अंदर ये भी मार्केट में मिल जाती है। और इसके साथ में हमें रिमोट और इसकी वायर वगैरह भी मिल जाती है, जबकि इस कार्ड के साथ में ऐसा कुछ भी नहीं मिलता। मार्केट में खाली ये कार्ड ही हमें मिलता है और इसके साथ में ना तो आपको कोई वायर वगैरह मिलेगी ना कुछ और मिलेगा। बस फ़ायदा ये है कि भाई इसके अंदर हमें अलग से कोई साउंड आईसी वगैरह अलग से कार्ड वगैरह लगाने की ज़रूरत नहीं है। तो यहाँ पे देखिए एक एडवांटेज तो ये है कि इसके अंदर माइक वाला सिस्टम है, ठीक है, और बाकी सिस्टम तो सारे के सारे सेम है। और दूसरा इसके अंदर क्या है कि इसके साथ में हमें कोई रिमोट वगैरह नहीं मिलता, जबकि इसके साथ में हमें रिमोट देखने को मिलता है। तो यहाँ पे ये अपनी अपनी चॉइस पे डिपेंड करता है कि हमें कौन सा कार्ड लेना चाहिए। अब जैसे कि अगर किसी को भाई माइक की ज़रूरत है और वो चाहता है कि हमें अलग से audio module वगैरह ना लगाना पड़े, तो वहाँ पे आप इस कार्ड के साथ में जा सकते हो। और ये कार्ड मुझे दो सौ पिचहत्तर रुपये के आसपास मिला है मार्केट के अंदर। तो ये कार्ड मैंने दो सौ पिचहत्तर रुपये खरीदा, लेकिन इसके अंदर क्या है कि साउंड आईसी वगैरह हमारी इसके अंदर ही लगी हुई है, जो कि अभी मैं आपको चला के भी दिखाऊंगा स्पीकर को। और इसके अंदर क्या है कि ये जो कार्ड होता है इसके अंदर प्रॉब्लम ये है, एक तो आपको ये audio module अलग से लगाना है, ठीक है, और साथ में जब हम इसको सप्लाई देते हैं ना, तो यहाँ पे हमें पाँच वोल्टेज की सप्लाई देनी होती है, जबकि इसके अंदर हम 3.7 वोल्टेज की सप्लाई देके इसे यूज कर सकते हैं। तो ये दोनों में फ़र्क होता है कि यहाँ पे वोल्टेज का भी फ़र्क है। अगर आप यहाँ पे 3.7 वोल्टेज की सप्लाई दोगे, कार्ड तो हमारा ऑन हो जाएगा, बट यहाँ पे साउंड क्वालिटी आपको बिल्कुल भी अच्छी नहीं मिलेगी। साउंड एकदम हल्की हल्की से आएगी और फटी फटी आवाज़ आपको सुनने को मिलेगी। जबकि इसके अंदर अगर हम लिथियम आयन बैटरी यूज करते हैं और स्पीकर वगैरह को लगाते हैं, तो यहाँ पे बिल्कुल परफेक्ट तरीके से ये साउंड वगैरह इसकी बहुत अच्छे तरीके से आती है और बहुत अच्छे तरीके से ये काम भी करता है। तो देखिए इसके अंदर तो अभी मैं इसका कनेक्शन आपको करके नहीं दिखा सकता। अगर आपको इसके कनेक्शन देखने हैं तो मैंने इसके ऊपर फुल डिटेल से वीडियो बना रखी है, आप मेरे चैनल पे जाके इसके फुल डिटेल से कनेक्शन देख सकते हो कि इस कार्ड का और इसका और स्पीकर का किस तरीके से कनेक्शन करने हैं। लेकिन इसके अंदर मैं आपको बता दूं किस तरीके से हमें कनेक्शन करने हैं। तो यहाँ पे देखिए इसके अंदर दो पॉइंट दे रखे हैं, दो हमारे व्हाइट वाले पॉइंट हैं और एक हमारा ये वाला है। तो यहाँ पे देखिए बी प्लस लिखा हुआ है, तो यहाँ पे हमारी बैटरी की प्लस माइनस वाली वायर लगेगी और यहाँ पे हम दो स्पीकर अलग से लगा सकते हैं, जो कि क्लिप वाले अगर आपके पास स्पीकर हैं तो सीधे आपको क्लिप को फंसा देना, दो स्पीकर इसके साथ में चल सकते हैं। अब यहाँ पे देखिए इसके अंदर क्या है कि जब आप बैटरी लगाओगे इसके अंदर क्लिप वाली, तो उसके अंदर भी एक दो चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो वो देखिए क्या ध्यान में रखना है वो भी मैं एक बार आपको बताना चाहूँगा। देखिए ध्यान क्या रखना है कि मार्केट से हम इस टाइप की बैटरी ले आते हैं, या फिर आपके पास हो सकता है पुरानी बैटरी हो, अब इसके अंदर जैसे कि क्लिप वाला सिस्टम दे रखा है, तो आपको आंख बंद करके ये नहीं है कि कोई भी बैटरी आपने उठाई और इसके अंदर आपने इसको लगा दिया, क्योंकि देखिए इसके अंदर हो क्या सकता है कि अगर आपने गलत तरीके से इसको लगा दिया बिना देखे तो यहाँ पे ये पूरा का पूरा सर्किट हमारा जल के ख़राब हो सकता है। उसका कारण क्या है कि देखिए इसको ध्यान दीजिए, छोटी छोटी चीज़ें ना लोग ध्यान नहीं देते, इसी वजह से कई बार वो मार खा जाते हैं इसमें। तो यहाँ पे देखिए जो हमारी पहले नंबर की ये वाली जो पिन है ये हमारी प्लस की और दूसरे नंबर की पिन हमारी माइनस की है। तो यहाँ पे देखिए मेरे पास सेम ही तरह की बैटरी है और दोनों के अंदर सेम ही क्लिप है। अगर आप इस तरीके से कलर भी सेम है और वायर का कलर भी सेम है और क्लिप भी हमारे सेम है, लेकिन इसके अंदर फ़र्क कहाँ पे है, देखिए अगर हम इस दोनों को इस तरीके से रखते हैं, पलट के इस तरीके से रखते हैं, तो यहाँ पे देखिए कलर का फ़र्क है, वायर का कहाँ पे फ़र्क आ रहा है कि देखिए इस वाली पहली वाली क्लिप के अंदर देखिए प्लस वाली वायर पहले लगी है और माइनस वाली हमारी बाद में लगी हुई है, और जबकि इसके अंदर देखिए हमारी माइनस वाली वायर पहले लगी है और प्लस वाली हमारी इस साइड में लगी है। तो यहाँ पे वायर हमारी उल्टी लगी हुई है इसके अंदर, ठीक है। तो हमें इसके अकॉर्डिंग देखना है कि इसके अंदर किस हिसाब से वायर लगी हुई है। अब जैसे कि अगर हमें इसको लगाना है, इस वाले कनेक्टर को इसके अंदर लगाएंगे तो ये देखिए बिल्कुल सही आ रहा है। देखिए प्लस वाली वायर हमारी इस साइड में है, माइनस वाली हमारी इस साइड में है। वहीं अगर हम इस वाली क्लिप को लगाएं इसके अंदर, तो इसके अंदर अगर हम इसको लगाएंगे तो यहाँ पे देखिए उल्टा हो गया। देखिए माइनस वाली, देखिए ये प्लस का सिंबल बना हुआ है तो यहाँ पे माइनस की वायर आ रही है, और जहाँ पे माइनस का सिंबल बना है वहाँ पे हमारी प्लस की वायर आ रही है, जबकि देखने में ये दोनों सेम है। तो यही चीज़ आपको देखनी है, उल्टा मत कर देना आप। तो ये चीज़ें आपको ध्यान में रखनी है। तो यहाँ पे ये चीज़ इसके साथ में बिल्कुल फिट आएगा, यहाँ पे माइनस प्लस इसके साथ में जुड़ा हुआ है। और यहाँ पे देखिए ये स्पीकर हमारा ऑन भी हो गया, यहाँ से बंद होता है, यहाँ से ये ऑन हो गया है इस तरीके से। अब यहाँ पे देखिए मैं क्या करता हूँ, स्पीकर जोड़ के एक बार इसको चेक कर लेता हूँ कि ये किस तरीके से इसके अंदर साउंड वगैरह आ रही है कि नहीं आ रही। तो यहाँ पे देखिए सिंपल ही है, स्पीकर के अंदर तो आप कोई सी भी वायर जोड़ सकते हो, बस बैटरी के अंदर आपको ध्यान रखना होता है। तो इस तरीके से देखिए यहाँ पे मैंने स्पीकर जोड़ दिया है और थोड़ा सा जूम को मैं कम कर लेता हूँ ताकि आप ये सारी चीज़ें देख पाओ। तो यहाँ से मैं मोड बटन को चेंज कर रहा हूँ, तो यहाँ पे आप देख सकते हो कि यहाँ पे fm मोड हमारा चालू हो गया है। तो देखिए मैं मोड बटन को फिर से प्रेस कर रहा हूँ तो यहाँ पे फिर से मोड बटन हमारा चेंज हो गया और ये देखिए Bluetooth मोड पे आ गया। तो यहाँ पे मेरा कहने का मतलब ये है कि मेरे पास अभी कोई दूसरा मोबाइल नहीं है, नहीं तो मैं आपको नॉन कॉपीराइट सॉन्ग वगैरह भी प्ले करके दिखाता। बाकी इस तरीके से आपको आइडिया लग गया होगा कि किस तरीके से ये हमारा कार्ड काम करता है। तो यहाँ पे देखिए ये अपनी अपनी ज़रूरत के अकॉर्डिंग आपको इस कार्ड को लेना है। दोनों ही कार्ड बेस्ट हैं, लेकिन इसके साथ में ये है कि आप इस टाइप की बैटरी के साथ में इस कार्ड को यूज कर सकते हो। रिमोट इसके साथ में नहीं मिलता, लेकिन इसके अंदर आपको माइक का ऑप्शन मिल जाता है। और ये वाला जो कार्ड है इसके साथ में क्या है कि आपको ये ऑडियो मॉड्यूल लगाना पड़ता है और इसके साथ में आपको लगभग चार से पाँच वोल्टेज की सप्लाई देनी होती है, जबकि इसके अंदर आप ये सेल यूज कर सकते हो और बहुत ही अच्छे तरीके से ये कार्ड हमारा काम करता है। तो Umeed Karta Hu कि भाई आपको हमारी ये वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तो चलिए फ्रेंड, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में कुछ नए टॉपिक साथ। तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।